सुशील कुमार मोदी, जिनके आगे अब स्वर्गीय लग चुका है। ये दुख की घड़ी है bihar वालों के लिए और उनके चाहने वालों के लिए।
उनके अंतिम सांस तक कोई व्यक्ति परिवारवाद का आरोप उस व्यक्ति के ऊपर नहीं लगा सकता। उस व्यक्ति के ऊपर किसी भी प्रकार के आर्थिक भ्रष्टाचार का कोई व्यक्ति आरोप नहीं। जिस तरह से हम लोग सत्यनारायण भगवान की पूजा में प्रसाद बांटा करते हैं, उसी तरीके से सुशील मोदी के शादी में प्रसाद बटा। महावीर मंदिर का लड्डू जो है नैवेद्यम बांटा गया था उनके पुत्र के विवाह में भी, जबकि उस समय वो डिप्टी सीएम थे। उनके एक इशारे पर जो है कई करोड़ का पंडाल बन सकता था। सुशील मोदी भाजपा के झंडे में लिपट कर ही इनका अंतिम, सुशील मोदी का अंतिम संस्कार होगा। सुशील मोदी केवल और केवल भाजपा का है।
और आज वो तस्वीर सच साबित हो गया, वो जो उन्होंने कहा था उन्होंने वो किया,
आज वो हुआ सही निभाया उन्होंने, बात सही है।
11 साल bihar के डिप्टी सीएम, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, चारों सदनों के सदस्य बने सुशील कुमार मोदी, जिनके आगे अब स्वर्गीय लग चुका है। ये दुख की घड़ी है bihar वालों के लिए और उनके चाहने वालों के लिए। बीजेपी के एक बड़े वरिष्ठ नेता अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनके जीवन के बारे में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनको सुनकर आपको अचरज होगा। कई ऐसे किस्से कहानियां हैं, अगर आप सुनेंगे तो कहेंगे क्या शख्सियत है सुशील कुमार मोदी। उनके बारे में गहराई से जानने के लिए हम आज जिस जगह पर मौजूद हैं, जिनसे मिलने आए हैं, वो है प्रदीप झा सर। प्रदीप सर काफी लंबे वक्त से सुशील कुमार मोदी के बारे में, उनकी तबीयत के बारे में जानकारी ले रहे थे। कैंसर की बीमारी से सुशील कुमार मोदी जी पीड़ित थे। लेकिन एक और खास बात यह है कि जब छात्र राजनीति में सुशील कुमार मोदी थे, उस वक्त से प्रदीप सर उनके साथ हैं और उनके बारे में लगभग सारी बातें बहुत गहराई से जानते हैं। तो आज आपसे बातचीत करेंगे और समझेंगे कि सुशील कुमार मोदी, जिन्होंने bihar में बीजेपी को एक उस मजबूत स्थिति में लेकर आए कि आज bihar में बीजेपी अपने दम पर सरकार बनाने की स्थिति में पहुंच चुकी है। सबसे पहले अगर सुशील कुमार मोदी जी के बारे में आप कोई ऐसी बात कहना चाहें तो क्या कहेंगे?
देखिए, आपने कहा कि जस्ट कि आ, मेरे बारे में बताते हुए कि सुशील मोदी के छात्र जीवन से नहीं, सुशील मोदी जब भारतीय जनता पार्टी में आए उस समय से मैंने उन्हें जान जाना। उससे पहले, हाँ, उससे पहले का पढ़ा है हमने, सुना है हमने, ठीक है।
करीब से
चूंकि सुशील मोदी के बारे में जब आ, सबसे पहली बात जो एक छवि निकल कर आती है कि सुशील मोदी 1974 छात्र आंदोलन से निकले हुए राजनेता रहे। उसी प्रकार जिस प्रकार से उस छात्र आंदोलन से उनके समकालीन लोगों में अगर हम देखें तो नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव, शिवानंद तिवारी, नरेंद्र सिंह, ऐसे ऐसे कई नाम है bihar की राजनीति में जो 1990 से लेकर आज तक bihar की राजनीति के शीर्ष पर हैं। ऐसे सभी लोगों में सुशील मोदी भी समकालीन थे। लेकिन सुशील मोदी का जो व्यक्तित्व रहा है, आप देखेंगे कि और लोगों से इन्हें एक अलग इस रूप में खड़ा करता है कि सुशील मोदी राजनीति में रहते हुए भी लगातार अध्ययनशील रहे। नंबर वन। नंबर टू, कभी भी अपनी बातों को रखने के लिए उन्होंने शालीनता का त्याग नहीं किया।
बहुत शालीन।
नम हाँ नंबर दो। नंबर तीन, किसी भी बात को रखने के लिए तथ्य और तर्क जितने अधिक बेहतर सुशील मोदी के पास थे, उनके समकालीन किसी भी राजनेता में वो चीजें नहीं दिखती आज।
बिल्कुल कहते भी हैं सुशील मोदी के बारे में।
नंबर चार, नंबर चार, एक मिनट पूरा करने दिए, नहीं तो मैं फिर इसको पूरा नहीं कर पाऊंगा। नंबर चार, सुशील मोदी एक ऐसा व्यक्तित्व बनाकर रहे राजनीति में, bihar की राजनीति में, जिस पर कि उनके अंतिम सांस तक कोई व्यक्ति परिवारवाद का आरोप उस व्यक्ति के ऊपर नहीं लगा सकता। उस व्यक्ति के ऊपर किसी भी प्रकार के आर्थिक भ्रष्टाचार का कोई व्यक्ति आरोप नहीं लगा सकता। कोई भाई भतीजावाद से वह व्यक्ति ऊपर रहा। सुशील मोदी को उस रूप में पर्टिकुलरली भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को याद करना चाहिए कि सुशील मोदी शायद, मुझे लगता है जो संघ थॉट ऑफ स्कूल है, एक ही जीवन में उन्होंने कई भूमिका का निर्वाह किया। एक छात्र नेता के रूप में पहले, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नेता के रूप में, और उन सबसे पहले राष्ट्रीय स्वयंसेवक के एक प्रचारक के रूप में, और अपनी तीनों भूमिका में सबसे न्याय जो है बेहतर किया उन्होंने।
देखिए, सुशील कुमार मोदी वो इंसान थे जिन्होंने राजनीति को यूं ही नहीं चुन लिया, उनका एक विचार था, एक थॉट था। कहते हैं कि उन्होंने पिता का बिजनेस छोड़ दिया। छात्र जीवन में थे तो उन्होंने पटना विश्वविद्यालय में महासचिव का चुनाव भी जीता था। अब छात्र जीवन का कैसा उनका वो मनोभाव रहा होगा, क्या उनकी प्रेरणा रही होगी कि उन्होंने छात्र जीवन से ही तय कर लिया था कि मुझे bihar के लिए कुछ करना है। आपको कुछ किस्से कहानियां अगर उनके छात्र जीवन के बारे में मालूम हो तो जरूर बताइए।
नहीं, छात्र जीवन में एक तो आ, मैं तो उस दौर में था नहीं, लेकिन जो सुना है वो यही कि देखिए, जब जब 1975 में जब देश के ऊपर इमरजेंसी लादा गया, उस दौर में bihar में गोविंदाचार्य रहा करते थे, राम बहादुर राय थे, जो कि विद्यार्थी परिषद में, और सुशील मोदी, ये तीन की जो तिकड़ी थी, वो वो जो छात्र संघर्ष समिति बनी आपातकाल के खिलाफ, बाद में फिर उस आंदोलन को जय जयप्रकाश नारायण को उस आंदोलन में लाने का भी श्रेय अगर किसी दो व्यक्ति को जाता है तो राम बहादुर राय और गोविंदाचार्य को जाता है। तो राम बहादुर राय और गोविंदाचार्य दोनों तो कोई पटना में रहने वाले नहीं थे। तो पटना में उनका जो संपर्क था उसको सब हर तरीके से नियोजित करने का, एक प्लान्ड वे में उसको एग्जीक्यूट करने का काम सुशील मोदी के माध्यम से वो सभी लोग कर रहे थे। तो सुशील मोदी एक कह सकती है कि उन्नीस सौ पचहत्तर चौहत्तर के का जो छात्र आंदोलन था bihar का, उसका एक आधार स्तंभ रहे। और आधार स्तंभ सही है, उससे पहले वो पटना विश्वविद्यालय में छात्र संघ का महासचिव बन का चुनाव, सचिव का चुनाव जीते, लालू प्रसाद जिस समय में अध्यक्ष बने थे उनके साथ, क्योंकि उस बार समाजवादी युवजन सभा और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का एक तरह से अघोषित, मतलब आप कह सकती हैं कि एक गठजोड़ था जो कि एनएसयूआई के प्रत्याशियों के खिलाफ था और कम्युनिस्ट प्रत्याशियों के खिलाफ था।
गठजोड़ था।
तो उस रूप में, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या थी, सुशील मोदी विचारधारा और संगठन के प्रति समर्पित व्यक्ति थे। ऐसा नहीं था कि वो कोई आ, आ, निम्न मध्य वर्ग या निम्न आर्थिक वर्ग के परिवार से आने वाले व्यक्ति थे। उनके परिवार की आर्थिक स्थिति माने आप कह सकते हैं कि उच्च मध्य मध्य वर्ग रहा है, ठीक है, जहां पर कि उनके परिवार के लोग भी उनके राजनीति में सक्रिय रहने के खिलाफ थे। वो अपने परिवार की मर्जी के खिलाफ वो राजनीति में सक्रिय थे। और आपने आ, सुना होगा कि सुशील मोदी जब अपनी अपना विवाह कर रहे थे तो विवाह में वो कोई भोज नहीं कर रहे थे, कोई आडंबर नहीं था, कोई भी आडंबर नहीं था। अटल बिहारी वाजपेयी भी उस विवाह में एक अतिथि के रूप में आशीर्वाद देने के लिए सुशील मोदी को आए थे। और उस विवाह में पहली बार ये दिखा कि कैसे एक सार्वजनिक जीवन में रहने वाला व्यक्ति एक विवाह को आदर्श रूप में कर सकता है। उस आपकी जानकारी आश्चर्य करेंगे आप, आपकी पीढ़ी, कि उस विवाह में केवल प्रसाद बटा था।
अच्छा।
जिस तरह से हम लोग सत्यनारायण भगवान की पूजा में प्रसाद बांटा करते हैं, उसी तरीके से सुशील मोदी के शादी में प्रसाद बटा। तो ये ये चूंकि हर व्यक्ति, हर नेता
मतलब सुशील कुमार मोदी ताम झाम पैसे पानी की तरह बहाना, इस कल्चर के एकदम खिलाफ थे, एकदम सादगी भरे इंसान थे।
नहीं, निश्चित रूप से, निश्चित रूप से वो एक एक मापदंड तय करना चाहते थे, एक जिसे पता है ना कि एक रियल नेता, रियल नेता क्या कौन होता है, जो जो सामने से करके दिखाए। अगर अगर मैं खुद सिगरेट पीता हूं तो मैं किसी अपने से छोटे बच्चे को कैसे सिगरेट पीने के लिए मना कर सकता हूं?
मिसाल दे
तो जब कोई नेता ये जनता से ये अपेक्षा करता है कि नहीं भाई अब शादी में मितव्ययिता होनी चाहिए, आदर्श विवाह का उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए, तो सुशील मोदी ने उसे करके दिखाया, न केवल अपने विवाह में बल्कि अपने पुत्र के विवाह में भी आपने देखा होगा कि वो अतिथि बहुत सारे थे, लेकिन पर, लेकिन कोई तामझाम नहीं, कोई भोज माने फाइव स्टार भोजन की व्यवस्था नहीं थी, बल्कि महावीर मंदिर का लड्डू जो है नैवेद्यम बांटा गया था उनके पुत्र के विवाह में भी, जबकि उस समय वो डिप्टी सीएम थे। उनके एक इशारे पर जो है कई करोड़ का पंडाल बन सकता था।
Bihar में एक मुख्यमंत्री रहे लालू प्रसाद यादव, जिनके बच्चों की शादियाँ इस तरह से चर्चा में रही कि लोगों ने ये तक कहा कि शोरूम लूट लिए गए, दहेज देने के लिए शोरूम लूट लिए गए, ताम झाम करने के लिए और करोड़ों का खर्चा करने के लिए। वहीं सुशील कुमार मोदी जो मात्र मंदिर के प्रसाद के स्वरूप में अपने बेटे की शादी करते हैं और महावीर मंदिर का लड्डू बांटा जाता है उनके बेटे की शादी में। ये फर्क आप देख सकते हैं क्या, जबकि दोनों उसी समय के उभरे हुए नेता हैं, 1975 के जेपी आंदोलन से निकले हुए दोनों नेता हैं, लालू प्रसाद यादव भी और सुशील कुमार मोदी भी। इनके बारे में अगर हम और समझना चाहें, जैसे आपने इनके व्यक्तिगत जीवन के बारे में बताया, अगर हम इनके और राजनीतिक जीवन के बारे में बात करें, एक कार्यकर्ता जैसे कोई इनके पास आता है, कोई भारतीय जनता पार्टी से पहले ये छात्र संगठन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से रहे, तो कोई परिषद का कार्यकर्ता या पार्टी का आम कार्यकर्ता अगर इनके पास आता था तो उसको कैसे लेते थे, क्या कैसे बातचीत करते थे, बात व्यवहार क्या रहता था?
नहीं नहीं, सुशील सुशील मोदी एक तरह से माने कार्यकर्ताओं में काफी लोकप्रिय रहे हैं और चूँकि वो खुद जमीनी स्तर से पे काम करके उभरे हुए कार्यकर्ता थे, उन्होंने कई कार्यकर्ताओं को खड़ा किया है। आप bihar में आज की जो पीढ़ी है भारतीय जनता पार्टी का जो के नेतृत्व की पंक्ति में है, आप देखिए ना, अधिकतर लोग तो सुशील मोदी के द्वारा खड़े किए गए लोग हैं, आगे बढ़ाए गए लोग हैं। चाहे मैं बात करूँ मंगल पांडे को, विजय कुमार सिन्हा, विजय कुमार सिन्हा एक तरह से कह सकती हैं कि उनके पड़ोसी हुआ करते हैं। वो सुशील मोदी का आवास राजेंद्र नगर में और विजय सिन्हा का लोहानीपुर में, ठीक है, कांग्रेस हाँ डिप्टी सीएम है, ठीक है, तो काफी निकट में रहे और मैंने एक सुनियोजित तरीके से मंगल पांडे हो, विजय सिन्हा हो, ऐसे लोगों को सुशील मोदी ने लगातार बढ़ाने का प्रयास किया।
जो मौजूदा bihar के डिप्टी सीएम हैं,
कई लोग हैं उसमें, मैं किनका नाम लूं, कितने लोगों का नाम।
bihar में सुशील कुमार मोदी ने कई पीढ़ियाँ तैयार की हैं जो आज कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए एक कह सकते हैं मजबूत नींव तैयार कर रहे हैं। सुशील कुमार मोदी के बारे में अगर और हम बताना चाहें कि ग्यारह साल वो bihar के डिप्टी सीएम रहे। राजनीति में इतने बड़े मुकाम पर पहुंचकर भी क्या सुशील कुमार मोदी के मन में कभी नहीं आया कि आ, वो और ज्यादा बड़े पद पर जाएँ, या कोई ऐसा मन उनका नहीं हुआ कि वो bihar से आगे केंद्र की राजनीति में जाएँ? क्या आप उनके बारे में बताना चाहें?
देखिए, ऐसा है कि अब व्यक्तिगत रूप से उनके मन में क्या रहा ये तो व्याख्या करना मेरे जैसे छोटे व्यक्ति के लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सुशील मोदी संगठन के व्यक्ति थे। संगठन से जो आदेश मिला, उस जो संगठन ने जो अपेक्षा रखी उनसे, उस अपेक्षा पे खरा उतरने का प्रयास सुशील मोदी ने हर वक्त किया। सुशील मोदी 1990 से देख लीजिए आप, जब जब से वो भारतीय जनता पार्टी में आए विद्यार्थी परिषद से, उन उस दिन से लेकर उन 2020 तक bihar की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी के लिए एक तरह से कह सकती है कि आ, आ, थोड़ा सा ज्यादा ना हो जाए तो ये फादर फिगर के रूप में जो है एक तरह से उनकी भूमिका रही। पूरी योजना बनाना, हर तरीके से साधन उपलब्ध कराना। अब देखिए ना, अब इसी लोकसभा चुनाव में देख लीजिए आप, और पिछले लोकसभा या विधानसभा चुनाव देखिए, अभियान कितना सुनियोजित हुआ करता था पहले। इस बार लगता नहीं है कि थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन का अभाव है। तो सुशील मोदी, मैंने पहले बताया ना कि इतने अधिक तार्किक तत्व को इकट्ठा करके चलने वाला व्यक्ति शायद मैंने नहीं देखा bihar भाजपा में अभी तक, ठीक है। तो कई रूप, कई ऐसे ऐसी चीजें हैं जिसका कि क्या क्या मैं, मैं उदाहरण दूं, कोई कोई अहंकार
कभी उन उनसे मुलाकात का आपका कोई दिलचा दिलचस्प किस्सा मतलब कभी आप जब जब उनसे मिलते थे, कभी उनकी कोई ऐसी बात जो आपको आज भी अब इस दुनिया में वो नहीं है, तो वो बात याद करके आपकी आँखें नम हो जाती हो?
ना, ये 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 बातें ये ये व्यक्तिगत है थोड़ा सा। और व्यक्तिगत ये है कि हुआ क्या कि मैं उन्नीस सौ नवासी का जो लोकसभा चुनाव था, आ, तो स्थानीय स्तर पर मैं जिस मोहल्ले में रहा करता था तो वहां पर मैं भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय था, ठीक है। मैंने जो भारतीय जनता पार्टी का चुनाव जो शैलेंद्रनाथ श्रीवास्तव प्रत्याशी थे उस, उस समय में, तो वहां सक्रिय था। फिर सुशील मोदी ने उन्नीस सौ नब्बे में विधानसभा चुनाव लड़ने आए, तो तब तक मैं भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय था, ठीक है। लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ कि विद्यार्थी परिषद के लोगों से मेरी मुलाकात हुई, ठीक है।
अच्छा।
आ, उसमें दो नाम है, अरुण भगत जो अभी bihar लोकसभा आयोग के सदस्य हैं, और आनंद वर्धन, डॉक्टर आनंद वर्धन उस समय पटना विश्वविद्यालय में विद्यार्थी परिषद के मंत्री हुआ करते थे।
हम्म,
तो इन दोनों के संपर्क में आने के बाद मैं भारतीय जनता पार्टी छोड़कर विद्यार्थी परिषद में सक्रिय हो गया।
अच्छा।
तो एक दिन नया टोला में विद्यार्थी परिषद कार्यालय हुआ करता था, वहां पर आ, मैं भी था, सुशील मोदी थे, शिवनारायण जी जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के संगठन मंत्री रहे, आ, अनिल ठाकुर जो उस समय में प्रांत संगठन मंत्री थे विद्यार्थी परिषद, सभी लोग थे। चूंकि संजोग से उस दिन टीम की बैठक हुई थी पटना में, bihar और झारखंड उस समय में एक था, दिनेशानंद गोस्वामी वगैरह जैसे लोग उस दिन कार्यालय में थे बैठे हुए। तो उन्होंने मेरे बारे में सुशील मोदी ने कहा कि प्रदीप जी पहले ऐसे कार्यकर्ता हैं जिन्होंने गंगा उल्टी बहाई है। मतलब या अभी तक का ऐसा रहा है कि लोग विद्यार्थी परिषद से भारतीय जनता पार्टी में जाते रहे हैं, पहले विद्यार्थी परिषद में काम करते हैं फिर भारतीय जनता पार्टी में वो जाते हैं, लेकिन यहाँ गंगा उल्टी वही है। प्रदीप जी शायद पहले कार्यकर्ता हैं जो भारतीय जनता पार्टी से विद्यार्थी परिषद में काम करने के लिए आए हैं।
ये बात आपके बारे में सुशील कुमार मोदी जी ने कही थी जो आपको आज भी याद आती है।
हाँ। और, और एक कार्यकर्ता के रूप में तो उनका जो स्नेह मिला उसके कई सैकड़ों उदाहरण है, उसकी चर्चा करना मुझे नहीं लगता है कि वो व्यक्तिगत है सभी चीजें, लेकिन कार्यकर्ताओं का ख्याल रखना, ठीक है, कौन कार्यकर्ता क्या कर रहा है, उसके परिवार की स्थिति कैसी है, तो जिनके साथ भी उनका संपर्क रहा उसकी पूरी चिंता वो किया करते थे।
संगठन के व्यक्ति थे। एक बार आप, मैं बताऊँ आप, आपके दर्शकों की जानकारी के लिए, एक बार ऐसा हुआ कि जब नरेंद्र मोदी को भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया गया तो नीतीश कुमार ने विरोध किया, ठीक है। और उसी दौरान सुशील मोदी का एक बयान आया कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है। तो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्य समिति की एक बैठक हो रही थी पटना में, जहां पर कुछ कार्यकर्ताओं ने सुशील मोदी पर खुलेआम आरोप लगाया कि ये सुशील मोदी जो है नीतीश कुमार के साथ हैं, भारतीय जनता पार्टी का हित को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो सुशील मोदी ने काफी व्यथित होकर, ठीक है, जो भाषण दिया, उस भाषण को कम से कम भारतीय जनता पार्टी के लोगों को याद रखना चाहिए। सुशील मोदी को अंत में जिस प्रकार के आरोप उन पर लगे थे तो काफी व्यथित हुए थे, वो काफी दुखी थे। और उसी दौरान उन्होंने कहा था कि सुशील मोदी की लाश ही भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय से बाहर जाएगी और सुशील मोदी भाजपा के झंडे में लिपट कर ही इनका अंतिम, सुशील मोदी का अंतिम संस्कार होगा। सुशील मोदी केवल और केवल भाजपा का है, भाजपा में जन्म लिया, भाजपा में ही मरेगा।
और आज वो तस्वीर सच साबित हो गया, वो जो उन्होंने कहा था उन्होंने वो किया,
आज वो हुआ सही निभाया उन्होंने, बात सही है।
देखिए, आपके लिए ये काफ़ी भावुक पल है और हम अपने दर्शकों को ज़रूर बताना चाहेंगे कि पटना में ही सुशील कुमार मोदी का जन्म हुआ था और पटना में ही उनका अंतिम संस्कार भी हुआ है। और पटना के, ना सिर्फ पटना के बल्कि पूरे देश के लिए सुशील कुमार मोदी एक ऐसे नेता के रूप में याद किए जाएंगे जो कभी अपने विचारों से जिन्होंने समझौता नहीं किया और जो संघ की विचारधारा रही, जो भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा रही, वो जब से राजनीति में आए वो कभी उससे इधर उधर नहीं गए और लगातार अंतिम सांस तक उस पर काम करते रहे। और देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान उन्होंने अंतिम सांस ली है। तो देखिए चुनाव के बावजूद आ, सारा bihar उनके दुख में शामिल है और पूरे bihar के साथ भारतीय जनता पार्टी के लोग भी गमगीन गमगीन हैं और बहुत सारे उनके बारे में बातें हैं। अगर आपको भी कुछ याद आता है तो कमेंट बॉक्स में आप भी ज़रूर लिखिए। नमस्कार।